नमस्कार, मैं हूं आपके साथ अंजना और आप देख रहे हैं द khabardar news. तो चलिए बढ़ते हैं आज की बड़ी खबर की ओर।
बाईस जनवरी को स्कूल कॉलेज रहेंगे बंद, राममय में डूबेगा एम पी, सरकार कराएगी प्रतियोगिता की तर्ज पर कार्यक्रम। अयोध्या में बाईस जनवरी को रामलला की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा पर मध्य प्रदेश में भी उत्सव जैसा माहौल रहेगा। प्रदेश सरकार की ओर से समारोह को लाइव दिखाने के इंतजाम किए जाएंगे। इसके लिए बाईस जनवरी को सरकार अवकाश घोषित करने जा रही है। सभी पंचायतों में भजन मंडलियों के बीच भजनों की प्रतिस्पर्धा कराकर पुरस्कृत किया जाएगा। बाईस जनवरी तक मनाया जाएगा श्री राम कथा सप्ताह। मध्य प्रदेश सरकार अगले एक सप्ताह को राममय बनाने की तैयारी में जुटी है। सरकार भी चाहती है कि सभी तेईस हजार ग्राम पंचायतों में बाईस जनवरी तक श्री राम कथा सप्ताह मनाया जाए। इस दौरान श्री राम भजन, राम कथा वाचन, रामचरित मानस पाठ, राम रक्षा स्रोत समेत भगवान राम की स्तुति वाले अन्य कार्यक्रम किए जाएंगे। इसके अलावा आध्यात्मिक और सांस्कृतिक परिचर्चा, नृत्य नाटिका, भजन संध्या, रंगोली के भी कार्यक्रम किए जाएंगे। छब्बीस जनवरी को पुरस्कार प्रमाण पत्र बांटे जाएंगे। पंचायत और ग्रामीण विकास विभाग ने प्रदेश के सभी जिलों के जिला पंचायत सी ई ओ को इस संबंध में निर्देश दिए हैं। इसमें कहा गया है कि ये सभी कार्यक्रम बाकायदा प्रतियोगिता के तौर पर कराए जाएं, ताकि इसमें पंचायत स्तर पर पहला, दूसरा और तीसरा स्थान पाने वाले भजन मंडलियों और चयनित अन्य कलाकारों को मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव की ओर से प्रमाण पत्र दिया जा सके। सरकार ने तय किया है कि रामलला की मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा के बाद छब्बीस जनवरी को इन मंडलियों और कलाकारों को जिला स्तर आयोजित कार्यक्रम में पुरस्कार वितरण किया जाएगा। अप्रूवल मिलते ही जारी होंगे छुट्टी के आदेश। प्रदेश सरकार ने बाईस जनवरी को सभी सरकारी दफ्तरों में छुट्टी का फैसला किया है। इसमें स्कूल, कॉलेज और अन्य शासकीय उपक्रमों में अवकाश घोषित रहेगा। इस, इसके लिए जी ए डी ने सरकार के निर्देश के बाद फाइल मुख्य सचिव वीरा राणा को अप्रूवल के लिए भेजी है। उनकी सहमति मिलते ही आदेश जारी हो जाएंगे। बाईस जनवरी को छुट्टी घोषित होने के बाद बीस से बाईस जनवरी तक लगातार तीन दिन का शासकीय अवकाश हो जाएगा। बीस जनवरी को शनिवार है, जबकि इक्कीस जनवरी को रविवार है। शासकीय अवकाश का घोषित दिन है। रेलवे को पी एम मोदी की सौगात, आवंटित की रेलवे के विकास के लिए राशि, सौगात या फिर चुनावी जुमला। एम पी रेलवे को पी एम मोदी ने बड़ी सौगात दी है। उन्होंने रेलवे के विकास के लिए तेरह हजार छह सौ बहत्तर करोड़ रुपए की राशि आवंटित की है। पी एम के इस फैसले की जानकारी M P C M doctor Mohan Yadav ने दी। अधोसंरचना और आधुनिकीकरण के लिए सौगात। सी एम डॉक्टर मोहन ने कहा, वर्ष दो हज़ार तेईस चौबीस में केंद्र सरकार द्वारा मध्य प्रदेश में रेलवे अधोसंरचना आधुनिकीकरण एवं विकास कार्यों के लिए तेरह हजार छह सौ बहत्तर करोड़ की राशि स्वीकृत की गई है। यशस्वी प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में रेल नेटवर्क को आधुनिक बनाने और उनके विस्तार के लिए सतत प्रयास किए जा रहे हैं। विकास या लोकसभा की स्ट्रेटेजी, एमपी रेलवे को पीएम ने ये एक बड़ी सौगात दी है। उनके इस फैसले से एमपी का रेलवे आधुनिकीकरण की नई ऊंचाइयों को छुए। लेकिन वहीं दूसरी तरफ नजर डालें तो आगामी लोकसभा चुनाव में कुछ ही महीने बचे हैं। ऐसे में पीएम मोदी ने एमपी रेलवे को ये सौगात दी है या फिर ये बस एक चुनावी जुमला है।
अब तक के लिए बस इतना ही। फिर होगी आपसे मुलाकात एक ऐसी ही बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए द khabardar news.
अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।
अपने सपनों का घर बना रहे हैं? एपी कंस्ट्रक्शन सॉल्यूशंस आपके लिए तैयार है। मजबूत सिविल इंजीनियरिंग से लेकर आकर्षक वास्तुकला और विशेषज्ञ वास्तु परामर्श तक हम आपके सपने को साकार करते हैं। वास्तुकला, वास्तु और हुनर इतने बढ़िया। दिए गए नंबर पर कॉल करें और अपने घर के डिजाइन को चमकाएं।
Please visit the Mountain Cafe and Bakery for fast food nearby Sohagi Bypass.